अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाए हुए एक साल पूरा हो गया है और बीते कुछ दिनों को देखें तो आतंकवादियों के निशाने पर आ गए हैं बीजेपी नेता और बीजेपी कार्यकर्ता। बीजेपी से जुड़े एक सरपंच की आतंकवादियों ने गोली मारकर हत्या कर दी है। भाजपा नेता और सरपंच सजाद अहमद खांडे की दक्षिण कश्मीर के कुलगाम जिले में उनके घर के पास आतंकवादियों ने गुरुवार को गोली मारकर हत्या कर दी। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि आतंकवादियों ने श्रीनगर से साठ किलोमीटर दूर कांजीगुंड इलाके में वेसू में भाजपा नेता को करीब से गोली मारी। ऐसा लगता है कि आतंकवादियों ने इलाके की अच्छी तरह से रेकी की थी। उन्होंने बताया कि खांडे को फौरन अनंतनाग जिले के एक नजदीकी अस्पताल ले जाया गया, जहां उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। इस घटना से अड़तालीस घंटे से भी कम समय पहले कुलगाम जिले में भाजपा से जुड़े एक पंचायत सदस्य आरिफ अहमद खान को गोली मारी गई थी। उनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। इस घटना से बीजेपी नेता आक्रोश में हैं। उन्होंने सरकार से मांग की है कि सुरक्षा तो हालांकि दी जा रही है, लेकिन सुरक्षा और कड़ी की जाए और आतंकवाद के सामने नहीं झुकने का अपना जो लक्ष्य है, अपनी प्रतिबद्धता है, वो बीजेपी नेताओं ने एक बार फिर जाहिर की है। हाल ही में हमने देखा था कि बीजेपी के युवा मोर्चे से जुड़े एक सदस्य की हत्या कर दी गई थी और उनके न सिर्फ उनकी हत्या की गई थी बल्कि उनके पिता की और उनके भाई की भी हत्या कर दी गई थी। तो ये एक जो सिलसिला सा चल निकला है, इस पर जरूर सुरक्षा बलों को, पुलिस को खासतौर पर ध्यान देना चाहिए। बीजेपी से जुड़े जो नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, उनकी सुरक्षा बढ़ाई जानी चाहिए। परिवार आक्रोश में है, गम में है, क्योंकि इस तरीके से अगर कोई नौजवान चला जाता है तो एक दुखों का पहाड़ सा टूट पड़ता है। उधर अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाए जाने का एक साल पूरा होने के दिन ही उपराज्यपाल जीसी मुर्मू ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। बताया जा रहा है कि उनको केंद्र में लाकर सीएजी बनाया जा सकता है। बहरहाल अभी ये सिर्फ अटकलें हैं, लेकिन मनोज सिन्हा के रूप में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में पहली राजनीतिक नियुक्ति हुई है। मनोज सिन्हा केंद्र में मंत्री रह चुके हैं, संचार राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार वाले रह चुके हैं, रेल राज्य मंत्री रहे हैं, प्रशासनिक अनुभव रखते हैं, साफ छवि है, ईमानदार छवि है। अब वो जब जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल बनने जा रहे हैं तो राजनीतिक दलों की क्या प्रतिक्रिया है, आइए आपको दिखाते हैं।
देखिए, गवर्नर चेंज होना कोई बड़ी बड़ा इशू नहीं है, वक्त के साथ साथ चेंज होते हैं। देखिए, हर किसी की अपनी अपनी टर्न होती है। और जहां तक आज नए गवर्नर साहब की बात है, जो अभी नए गवर्नर साहब यहाँ आ रहे हैं वो एक अनुभवी सियासतदान है, तीन तीन बार एम पी रह चुके हैं और उनकी जो लेवल है वो एक विकास पुरुष की तरह है। और जम्मू कश्मीर में भी विकास पुरुष ही चाहिए, क्योंकि यहाँ डेवलपमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और जो सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ डेवलपमेंट करना चाहती है उसके लिए बेहतरीन पर्सनैलिटी वही है जिनको अब गवर्नर साहब यहाँ लाया गया है। और हमें उम्मीदें हैं गवर्नर साहब की कि और जो उनके बड़े चैलेंजेस है, मैं आपकी वसादत से ये बात उन तक पहुँचाना चाहता हूँ। एक बड़ा चैलेंज है कि जो सत्यपाल मलिक साहब ने यहाँ करप्शन के खिलाफ जो जंग उन्होंने शुरू की थी उसको अंजाम तक पहुँचाने की उनकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी। और दूसरी बड़ी जिम्मेदारी, यहाँ आम लोगों को एक एप्रीहेंशन है, आम लोग में एक तासुर पाया जाता है कि देखिए यहाँ ब्यूरोक्रेसी है, यहाँ आवाज़ नहीं सुनी जाती है। <coughs> उन्होंने आउटरीच प्रोग्राम जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर शुरू किया था उसको कॉन्स्टिट्यूंसी लेवल तक और ऑन the spot वही लोगों के जो मसाइल है उनको हल करने की ज़रूरत है। और दूसरा तीसरा जो सबसे बड़ा मसला, यहाँ सिक्योरिटी का इशूज़ हमेशा रहता है। पिछले अड़तालीस घंटों में हमारे दो दो जो सरपंच हैं उन पर गोलियां दागी गई, एक खुशकिस्मत था वो बच गए और दूसरे ने आज अपनी जानों की वो आहुति दे दी। और ये भी एक बड़ा चैलेंज उनके लिए जो सिक्योरिटी इशूज़, क्योंकि पाकिस्तान है, मिलिटेंट्स है, दहशतगर्द है, वो नहीं चाहते यहाँ जो नेशनलिस्ट वॉइस है वो और स्ट्रांग यहाँ जो हो रही है वो उनको ये रास नहीं आता, इसलिए उनकी कोशिशें रहेंगी कि वो इस नेशनलिस्ट वॉइस को दबाए।
ये गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ होती हैं एंड Kashmir एक बदकिस्मत जगह रही है जहाँ गवर्नमेंट की पॉलिसी सडनली आती है और आधी रात को हमको समझ में आ जाता है ये होने वाला है। आ, देखिए, हम मुंतज़िर थे चीज़ों के लिए, मुंतज़िर आज भी हैं। We were expecting development but unfortunately the expectations they have not come up till now also. नए गवर्नर साहब जो ज्वाइन कर रहे हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब, हम उन उन पे तो उंगली नहीं उठा सकते हैं because he is yet to join, लेकिन हम उनसे उनको दो चार चीज़ें गुजारिश कर सकते हैं। वो ये कि देखिए, टेन्योर आपका शुरू होने वाला, आपका टेन्योर भी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये टेन्योर के दौरान आपसे यही गुजारिश है कि आपको क्या करना चाहिए, आपको यहाँ के हालात समझने चाहिए और यहाँ जो मुंतज़िर लोग हैं डेवलपमेंट के लिए, अनएम्प्लॉयमेंट के लिए, एजुकेशन के लिए, हमारे छोटे छोटे मसाइल हैं, वो छोटे छोटे मसाइल जो है उन पर नज़रसानी की जाए। आप क्या कर सकते हो, आप आप यूथ को सामने ला सकते हो, नए यूथ को सामने ला सकते हो, उनसे सजेशंस ले सकते हो। अक्सर क्या होता है, यूथ को इस्तेमाल किया जाता है और छोड़ दिया जाता है। यूथ क्यों डिसइंटीग्रेटेड महसूस करता है Kashmir में? इसलिए डिसइंटीग्रेटेड महसूस करता है क्योंकि उनको किसी पॉलिसी मेकिंग में इन्वॉल्व नहीं किया जाता है। मैं इस एल जी साहब से ये गुजारिश करूँगा, irrespective of parties, irrespective of you know areas, irrespective of you know sects, you what you do, you you collect all the sects और एक और एक वन पॉइंट एजेंडा पे काम कर लीजिए। वो वज, वो एजेंडा क्या होना चाहिए? डेवलपमेंट का होना चाहिए। वो एजेंडा क्या होना चाहिए? हेल्थ सर्विस देने का। वो एजेंडा क्या होना चाहिए? राइट टू इक्वलिटी का होना चाहिए। हमें महसूस कराइए कि हम हिंदुस्तान का हिस्सा है। हमें कब महसूस होगा कि हम हिंदुस्तान का हिस्सा हैं? जब हिंदुस्तान में फोर जी चलता है, हमारे पास भी फोर जी चलेगा। जब हिंदुस्तान में सब सब राइट टू इन्फॉर्मेशन है, बाकी चीज़ें हमें भी हमें भी मिलेगा। हमारे मेन मेन मुद्दे जो है, सड़क, पानी जो है, ये इश्यूज़ अगर लुक आफ्टर होते हैं तो हम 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 क्या है हम हम welcome करेंगे। देखिए, उनका टेन्योर स्टार्ट होने वाला, टेन्योर उनका भी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन अगर वो ये टेन्योर में कोई ऐसी चीज़ कर जाते हैं जिसके लिए यहाँ के लोग उनको सैल्यूट करें और तवारीख के लोग लिखे कि इस बुरबाद वाली जगह पे कोई कोई शख्स आया था जिस शख्स ने बहुत अच्छा काम करके दिया। जहाँ तक जे डी यू का ताल्लुक़ है और हमारी तंजीम का ताल्लुक़ है, हम फुल सपोर्ट करेंगे उनको, हर मसले पे सपोर्ट करेंगे और हम उनको अपने अपने पॉलिसीज़ या अपने अपने ख्यालात से आगाह करेंगे कि यहाँ पे किस तरीके से हम लोग आगे चल सकते हैं और किस तरीके से हम लोगों को डेवलपमेंट में, इलेक्ट्रल प्रोसेस में जोड़ सकते हैं।
देखिए, आपको मालूम है कि जो जम्मू कश्मीर का मामला है एक सियासी मामला है, पॉलिटिकल इशू है। आपने देखा होगा कि जो मुंतखब सरकारें भी बनी उनको भी अपना वक्त पूरा करने नहीं दिया गया कई बार। और जिस तरह या साल में तीन गवर्नरों को अब ये तब्दील किया जा रहा है, ये तीसरा है। मलिक साहब के बाद मुर्मू साहब आए और उसके आप बाद दूसरा आ रहे हैं। और आपने पहले ही देखा जब पहले गवर्नर साहब यहाँ गवर्नर राज में तैनात किए गए, उस वक्त भी एक जमात ने ये कह दिया कि ये हमारा गवर्नर है। एक पार्टी, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, उन्हें कैटेगोरिकली उसको अपने खाते में डाल दिया। बहरहाल हमें उसके साथ नहीं है। अब दूसरा जो आया था, मुझे लगता है कि जो काम उसको सौंपा गया गया था ठीक ढंग से, अच्छे ढंग से, चाहे हम उसके साथ इत्तेफाक नहीं करते हैं क्योंकि यूटी हमें मंजूर ही नहीं है। बहरहाल एडमिनिस्ट्रेटिव मामला है, होम मिनिस्ट्री का मामला है, वो काम कर रहा था। अब इनकी एडमिनिस्ट्रेटिव मामला है दूसरा, इन्होंने अब ये भेज दिया। मुझे लगता है कि गवर्नर या लेफ्टिनेंट गवर्नर चेंज करने से मामला हल नहीं होगा जब तक कि एक पॉलिटिकल प्रोसेस यहाँ पर शुरू नहीं किया जाएगा। जो यहाँ के लोगों के जो ज़ख्म है, जिस दलदले में फंसे हुए हैं, वाहिद रास्ता है एक पॉलिटिकल सिस्टम ही पॉलिटिकल प्रोसेस के ज़रिए उसको इस दलदले से बाहर निकाल सकते हैं। गवर्नर साहब एक मुतबादिल नहीं बन जाएगा जमहूरी हुकूमत का, एक आर्जी सिलसिला है, एक मुस्तकिल चीज़ नहीं है। इसलिए मैं मेरी गुजारिश है आपके इस प्रोग्राम की वजह से, वसातत से मरकज़ी सरकार की, वो यहाँ पॉलिटिकल प्रोसेस शुरू करे। कल पाँच अगस्त आपने देख लिया कि बदकिस्मती है, कुछ लोगों को जश्न मनाने की इजाज़त दी गई, कुछ लोगों को मिलने की भी इजाज़त नहीं दी गई। हम इस इस दलदले में इस वक्त ये हम एक अजीम जमहूरी मुल्क में रह रहे हैं। एक अजीम जमहूरी मुल्क होने के नाते इस किस्म के भेदभाव नहीं होने चाहिए। हम एक डेमोक्रेटिक सेटअप में रहते हैं। डेमोक्रेटिक सेटअप में हर एक को अपनी बात करने का हक है। मुझे लगता है कि गवर्नर साहब का ज़्यादा जो इसको चेंज किया जा रहा है फोर जे के बारे में, उसने दानतदारी से एक बात कही है।
जो नागवार गुजरी होगी तो शायद मैं इनका ये एडमिनिस्ट्रेटिव मामला और सरकार का मामला है, तो मैं अपनी ज़ाती राय की हैसियत से ये कह रहा हूँ कि शायद उसी का इसको ये भुगतना पड़ा। अब दूसरा जो है एक पॉलिटिकल, जो पहले ही कह रहे हैं एक पॉलिटिकल पार्टी से वो मुंसलिक है, तो हमें अब खदशात है उनको चाहे कि यहाँ आकर वो गैर जानिबदाराना तरीके से काम करे, क्योंकि जो लेबलें लगे जाते हैं उसकी उनकी अच्छी कारकर्दगी पर भी असर पड़ता है अगर वो कोई अच्छा काम भी करे। इसलिए हम यही उम्मीद रखेंगे वो एक पॉलिटिकल प्रोसेस की तरफ, पॉलिटिकल सेटअप से आए हैं, एक पॉलिटिकल प्रोसेस की तरफ सरकार को रागिब करेंगे और उसके लिए प्रयास करेंगे ताकि यह मुसीबत और जिस दलदले में हम फंसे हुए हैं स्टेटहुड बाइज़्ज़त तरीके से वापस मिलकर पॉलिटिकल प्रोसेस शुरू होना चाहिए।
देखिए, सब रियासत जम्मू कश्मीर जो है, जिसको हम अब यू टी कहते हैं, उसके लिए ये ठीक नहीं है, क्योंकि एक साल में मुर्मू साहब ने भी कोई मेजर डिसीजन जो हैं वो नहीं ली है। वो अभी समझने की कोशिश कर रहे थे कि मुझे किस फील्ड में यहाँ काम करना है और मुझे किन लोगों के साथ काम करना है। वो अभी सिर्फ ट्रांसफ़र ही कर रहे थे अफसर की, पूरा एक साल उन्हें अफसरों को ट्रांसफ़र करने में लगा है, तो डिसीजन कोई नहीं ले पाए। एम्प्लॉयमेंट के बारे में उन्होंने एडवर्टीज़मेंट दिया तो बहुत से लोगों ने अप्लाई किया, लेकिन वो अब वैसे का वैसा रह जाएगा। अब नया गवर्नर जो आएगा वो फिर एक सो, सोच विचार करेगा अफसरों के साथ और ये फिर डिले हो जाएगा। मेरा कहने का मतलब है कि गवर्नर का फ्रीक्वेंट चेंज करना और अननोन गवर्नर को लाना, जो रियासत के ना लोगों को जानता हो ना यहाँ की प्रॉब्लम को समझता हो, वो कोई यहाँ के इंटरेस्ट की बात नहीं करेगा और वो सारा फ्लॉप ही रहेगा। मैं आपसे ये कहूँगा, अभी तक हमारा यहाँ कोई पॉलिटिकल प्रोसेस नहीं हो पा रहा है। पिछला एक साल से जब से ये लोग नज़र बंद थे, कुछ लोगों को छोड़ा गया, अभी कुछ लोग बंद हैं। तो ये सारे डिसीजन जो हैं ये पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल के गवर्नर तक ही हैं, क्योंकि सिंस जब वो इस ड्यूटी को हेड करते हैं तो डिसीजंस नीचे ग्राउंड पर नहीं होते, डिसीजन सारे एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे गवर्नर ऑफिस में ही होते हैं। तो हमारे जो भी डिसीजन हुए हैं वो सारे फिर पेंडिंग हो जाएंगे और कश्मीर की डेवलपमेंट जो है वो फिर ज़ीरो पर पहुंच जाएगी। और ये जो नया आदमी गवर्नर जब आएगा वो पहले इसको छः महीने लग जाएंगे यहाँ के ऑफिसर्स को समझने में और फिर यहाँ के इकॉनमी को समझने में, यहाँ के बाकी चीज़ों की समझने में, तो कोई फैसले वो नहीं ले पाएंगे। तो ऑन the whole इसका सारा सीधा सीधा नुकसान जो है वो हमारे जम्मू कश्मीर के लोगों का ही है, क्योंकि ये सारे जो ऑफिसर्स भी यहाँ बैठे हैं अभी, चाहे डिविजनल कमिश्नर लेवल है, चाहे और हेड ऑफ the departments हैं, ये सारे ज़्यादातर नॉन लोकल्स हैं और वो लोग यहाँ लोगों के साथ कोई तालमेल नहीं कर पाए। मैंने पिछली बार जब एक बार ऑनलाइन पिछले गवर्नर से बात की थी कि कोविड के सिलसिले में आपने यहाँ के मेजर हॉस्पिटल्स जो हैं उनको आपने कोविड सेंटर बना दिया, जबकि कोविड सेंटर इनको बिल्कुल सेपरेट करना था, ताकि जो मेजर हॉस्पिटल हैं, जो हमारा मेन हॉस्पिटल है श्रीनगर का एस एच एम एस, ये बैकबोन बना रहता बाकी कोविड सेंटर का। लेकिन जब आपने मेन हॉस्पिटल को ही इन्वॉल्व कर दिया, अब वो इसलिए मैं बता रहा हूँ ऐसी गलतियाँ तभी हो रही हैं कि इन लोगों को यहाँ का ये सब कुछ मालूम नहीं है और ना यहाँ के लोगों को कॉन्फिडेंस में लेते हैं। तब डिवीजन तब वो डिवीजन कमिश्नर कहने लगे पिछले गवर्नर कि नहीं साहब, एक कमेटी बना लीजिए सिविलियन की, लोकल लोगों की, ताकि हम कोई डिसीजन ले पाएँ। वो ना कमेटी बनी, वो डिसीजन ऐसे के ऐसे रहे। अल्टीमेटली हमारी हर फील्ड में एक नुकसान हो रहा है, चाहे वो एजुकेशन का फील्ड है, चाहे वो इकॉनमी का फील्ड है। ना यहाँ का टूरिज़्म बढ़ पा रहा है, ना अभी तक कोई ट्रांसपोर्ट चल रही है। पिछले एक साल से समझे लोग घरों में बैठे हैं और लोग परेशान हैं। तो एडमिनिस्ट्रेशन का इस पर कोई रेड्रेसल करने का कोई ऐसा डिसीजन नहीं है जिससे हम ये कहें कि कश्मीर के लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगा। ऐसा फ्रीक्वेंट चेंज करना ये कश्मीर के लोगों के लिए बहुत नुकसानदेह है और इसका खमियाजा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भुगतना पड़ेगा।